नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा 11 की इंग्लिश के फर्स्ट चैप्टर का अध्ययन करने वाले हैं, जिसका नाम है the portrait of a lady और इसके लेखक हैं khushwant singh। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी इस चैप्टर में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होगी जो आपको इस वीडियो लेक्चर के कंप्लीट होने के बाद समझ ना आए, यानी सब कुछ बहुत ज़्यादा इजी वे में मैं आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। कहते हैं कि द पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट का मतलब होता है तस्वीर, चित्र, ऑफ अ लेडी एक महिला की, एक महिला की तस्वीर, ये आपके अध्याय का नाम है और इसके लेखक हैं khushwant singh। थोड़ा सा शॉर्ट में मैं आपको इस चैप्टर के बारे में बताऊं तो khushwant singh स्वयं अपनी दादी माँ के बारे में आपको इस कहानी में बताएंगे कि कैसे वो उनका ख्याल रखती थी, किस प्रकार से वो उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी और किस प्रकार से khushwant singh अपनी दादी माँ से प्रेम करते थे और उन दोनों के बीच कितनी अच्छी मित्रता थी। ये चैप्टर अपने आप में पूर्ण है और सबसे अच्छी बात है कि ये चैप्टर आपका सबसे पहला चैप्टर है, क्योंकि इस चैप्टर के माध्यम से आप एक बहुत बड़ी बात सीखेंगे और वो मैं आपको सबसे लास्ट में बताऊंगा, ठीक है, इस चैप्टर के लास्ट में। तो चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। तो about the author khushwant singh के बारे में है, यानी khushwant singh himself is the narrator, यानी khushwant singh स्वयं इस कहानी को सुना रहे हैं। ये आप स्वयं से पढ़ लीजिएगा क्योंकि इससे आपसे कहीं पर भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अबाउट द लेसन मैंने आपको स्वयं ही बता दिया है। तो हमारी कहानी शुरू होती है यहाँ से, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, बहुत अच्छा चैप्टर है। कहते हैं कि माय ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ, like everybody's grandmother, everybody हर किसी की, लाइक जैसे ग्रैंड मदर दादी माँ की तरह, हर किसी की दादी माँ की ही तरह, मेरी दादी माँ सभी की दादी माँ की ही तरह वाज एन ओल्ड वुमेन, एक वृद्ध महिला थी, एक बूढ़ी महिला थी, यानी सबकी दादी माँ बूढ़ी ही होती हैं, ये वो कह रहे हैं, ठीक है। तो माय ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ, लाइक एवरीबडीज ग्रैंड मदर, सबकी दादी माँ की ही तरह, वाज एन ओल्ड वुमेन, एक बूढ़ी महिला थी। शी हैड बीन ओल्ड, वो बूढ़ी थी, एंड रिंकल्ड फॉर, और रिंकल्ड झुर्रियों से भरी हुई थी, फॉर द ट्वेंटी ईयर्स, बीस सालों से, that I had known her, जब से मैं उन्हें जानता हूँ।
तो 20 सालों से, फॉर द 20 ईयर, 20 सालों से that I had known her, जब से मैं उन्हें जानता हूँ, शी हैड बीन ओल्ड, वो बूढ़ी थी, एंड रिंकल्ड, और झुर्रियों से भरी हुई थी। ठीक है, यानी उनके चेहरे पर झुर्रियाँ थी। भाई बुढ़ापे में तो पूरी बॉडी पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। पीपल सेड, लोग कहते हैं, that she had once been young, कि कभी, दैट शी हैड वंस, कि कभी बीन यंग, वो यंग थी, वो जवान थी, एंड प्रिटी, और सुंदर थी। लोग कहते हैं कि वो कभी जवान और सुंदर थी। And had even had a husband, और उनका एक पति भी था। But that was hard to believe, लेकिन इस पर विश्वास करना हार्ड है, मुश्किल है। पर इस बात पर विश्वास करना मुश्किल है। पीपल सेड, लोग तो कहते हैं कि उन वो कभी जवान थी और बहुत सुंदर थी, लेकिन सॉरी, और उनका एक पति भी था। But that was hard to believe, लेकिन इस बात पर विश्वास करना मुश्किल है। माय ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट, मेरे दादाजी की पोर्ट्रेट जो तस्वीर है, हंग, वो लटकी हुई है, अबव द मेंटल पीस, अंगीठी के ऊपर। मेरे दादाजी की तस्वीर अंगीठी के ऊपर लटकी हुई है। इन द ड्राइंग रूम, बैठक कमरे में। बैठक कमरा आप कम समझेंगे, आप ड्राइंग रूम को ड्राइंग रूम ही बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जहाँ से याद हो जाए आप वहाँ से बोल सकते हैं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, कोई बंधन नहीं है, ठीक है, क्योंकि ड्राइंग रूम भी एक प्रचलित शब्द है, ठीक है, तो आपको कोई रोकेगा नहीं। ड्राइंग रूम मतलब बैठक कक्ष होता है इसका हिंदी, अगर नहीं याद रहता तो आप ड्राइंग रूम को ड्राइंग रूम बोल सकते हैं, कोई भी गलत नहीं काटेगा, ठीक है। तो मेरे दादाजी की तस्वीर अंगीठी के ऊपर लटकी है ड्राइंग रूम में, बैठक कक्ष में। तो मेरे दादाजी की तस्वीर बैठक कक्ष में या ड्राइंग रूम में अंगीठी के ऊपर लटकी हुई है। आगे कहते हैं कि ही वोर अ बिग टर्बन, उन्होंने एक बड़ी पगड़ी पहन रखी है, एंड लूज फिटिंग क्लॉथ्स, और ढीले ढाले क्लॉथ्स पहन रखे हैं, ढीले ढाले वस्त्र पहन रखे हैं। यानी दादाजी ने एक बड़ी पगड़ी पहन रखी है और ढीले ढाले वस्त्र पहन रखे हैं। हिज लॉन्ग, उनकी लंबी, वाइट सफ़ेद, बियर्ड मतलब दाढ़ी, कवर्ड, उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी ने कवर्ड ढक रखा है, द बेस्ट पार्ट, अधिकतर भाग को, ऑफ हिज चेस्ट, उनकी छाती के। छोटा कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है, छोटा करने का मतलब पहले इतना समझिए। यहाँ कहते हैं कि उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी ने उनकी छाती के अधिकतर भाग को ढक रखा है। क्लियर है यहाँ तक? आगे कहते हैं एंड और ही लुक्ड, वो प्रतीत होते हैं या फिर वो दिखते हैं, at least a hundred years old, लगभग सौ वर्ष के, और वो लगभग सौ वर्ष के दिखते हैं, यानी उनकी आयु ऐसी लगती है जैसे वो सौ वर्ष के हों।
He did not look like, sorry, he did not look the sort of person. He did not look, वो नहीं दिखते, द सॉर्ट, सॉर्ट मतलब प्रकार के, ऑफ द पर्सन, उस प्रकार के व्यक्ति या फिर इस प्रकार के व्यक्ति, वो इस प्रकार के व्यक्ति नहीं दिखते, हु जिसकी वुड हैव अ वाइफ, जिसकी कोई पत्नी हो, उस तरफ वाइफ मिलेगा आपको, ठीक है। वो इस प्रकार के व्यक्ति नहीं लगते जिसकी कोई पत्नी हो, ये है वाइफ और चिल्ड्रन। वो इस प्रकार के नहीं लगते जिनकी कोई पत्नी हो या बच्चे हों, यानी उनकी आयु बहुत ज़्यादा लग रही है। अब बच्चे थे तो तस्वीर को देखकर वो अनुमान लगा रहे हैं बस, ठीक है। He looked as if he could only have, he looked वो लगते हैं या फिर वो ऐसे दिखते हैं, एज जैसे कि, if he could only have कि उनके पास हों, लॉट्स एंड लॉट्स बहुत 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 सारे ग्रैंड चिल्ड्रंस पोते और पोतियाँ। वो ऐसे दिखते हैं जैसे उनके बहुत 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 सारे पोते पोतियाँ हों। अब आप इतना लंबा खींचकर तो बोल नहीं सकते, तो आप इसको ऐसे कहेंगे कि वो तो ऐसे दिखते हैं जैसे उनके बहुत से पोते और पोतियाँ हों। एज फॉर my grandmother, और जहाँ तक मेरी दादी माँ की बात है, बीइंग यंग एंड प्रिटी, जहाँ तक मेरी दादी माँ के यंग जवान और सुंदर होने की बात है, as for my grandmother's being young and pretty, और जहाँ तक मेरी दादी माँ की जवान और सुंदर होने की बात है, द थॉट इस बात पर वाज ऑलमोस्ट रिवोल्टिंग, मैं घृणा करता हूँ, यानी मैं इस बात को स्वीकार नहीं कर सकता, ठीक है, इस विचार को मैं स्वीकार नहीं कर सकता, यानी मुझे नहीं लगता कि ये कभी जवान रही होंगी, ठीक है। नहीं समझ में आया? यानी यहाँ पे वो कह रहे हैं कि जहाँ तक मेरी दादी माँ के जवान और सुंदर होने की बात है तो इस विचार से मैं घृणा करता हूँ, या फिर ये विचार मैं मान नहीं सकता, मुझे इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा है। शी ऑफ्टन टोल्ड अस, वो कई बार हमें बताती हैं, ऑफ द गेम्स, उन खेलों के बारे में, शी यूज टू प्ले, जो वो खेला करती थी, एज अ चाइल्ड, बचपन में। वो उन खेलों के बारे में ऑफ्टन कई बार हमें बताती हैं, ऑफ द गेम्स, उन खेलों के बारे में। वह कई बार हमें उन खेलों के बारे में बताती हैं, शी यूज टू प्ले, जो वो खेला करती थी, एज अ चाइल्ड, बचपन में। तो वो हमें कई बार बताती हैं कि वो बचपन में कौन से खेल खेला करती थी। दैट सीम्ड क्वाइट एब्सर्ड, ये थोड़ा सा एब्सर्ड लगता था, मूर्खतापूर्ण लगता था, एंड अनडिग्निफाइड, और थोड़ा सा अपमानजनक महसूस होता था, ऑन हर पार्ट, उनके लिए।
यानी इसको छोटा करिएगा तब समझ में आएगा। ये यहाँ पे इसको छोटा कर लेते हैं, ठीक है, पहले इतना समझ लेते हैं। जैसे मेरी बात समझिए कि आप लुका छुपी खेल रहे हैं, ठीक है, आप बच्चे हैं, आप लुका छुपी खेल रहे हैं, और अगर मैं आपके साथ किसी साठ वर्ष के बूढ़े व्यक्ति को लुका छुपी खेलने के लिए बोलूँ तो आप कहेंगे ना ये बुढ़ऊ क्या खेल पाएंगे, और फिर आप उन पर उनकी हंसी उड़ाने लगेंगे कि ये बूढ़ा तो भाग भी नहीं पा रहा, इनको डंडा दे दो एक, झुक कर चलेंगे, ये सारी चीज़। यानी कोई अगर बूढ़ा व्यक्ति कंचे खेलने पहुंच जाए तो उस पर भी हंसी आएगी आपको, कोई व्यक्ति पकड़म पकड़ाई खेलने लगे तो उस पर भी हंसी आएगी आपको कि ये देखिए बुढ़ापे में इनको जवानी चढ़ रही है, होगा ना। तो वही चीज़, तो वो थोड़ा सा अपमानजनक होगा, यानी उस बूढ़े का आप अपमान करेंगे। तो वही बात जब दादी माँ बच्चों को बताती हैं कि बचपन में वो लुका छुपी खेलती थी, पकड़म पकड़ाई खेलती थी, तो वो बच्चा कहता है कि that seemed, ये लगता है क्वाइट एब्सर्ड, थोड़ा सा मूर्खतापूर्ण, कि इतनी बूढ़ी हो गई है और लुका छुपी खेल रही थी। अब उसको क्या पता कि बचपन उनका भी था, अब वो बूढ़ी हो चुकी हैं, ठीक है। तो इसलिए वो कहता है कि that seemed quite absurd, ये थोड़ा सा मूर्खतापूर्ण और अपमानजनक प्रतीत होता था ऑन हर पार्ट, उनके लिए। तो उनके लिए ऐसा करना थोड़ा सा मूर्खतापूर्ण और अपमानजनक प्रतीत होता था। अब अगली लाइन ध्यान से समझिएगा, ठीक है। एंड we treated it, और हम इसे मान लेते थे या फिर हम इसे समझते थे, ठीक है। यहाँ पे छोटा करता हूँ मैं, केवल मेरा उद्देश्य है कि आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। एंड we treated it, और हम इसे समझते थे या फिर हम इसे ऐसे मान लेते थे, लाइक जैसे the fables of the prophets, जैसे धर्मगुरुओं की कहानियाँ, she used to tell us, वो हमें सुनाती थी। यानी धर्मगुरुओं की धर्मगुरुओं की कहानियाँ जिस प्रकार वो हमें सुनाती थी उसी प्रकार हम इसे मान लेते थे। यानी कहने का मतलब है कि कहानियाँ जो होती हैं वो मनगढ़ंत होती हैं, ठीक है। मनगढ़ंत कहानियाँ लोग सुनाते हैं कि एक जंगल में एक शेर रहता था और उसने एक बार में ही सौ हाथियों को मार डाला और उसको कहा गया कि वो दुनिया का सबसे ताकतवर शेर है। फिर उससे लड़ने के लिए एक चीता आ गया, यानी मनगढ़ंत कहानियाँ, ठीक है। तो बच्चा सोचता था कि ये झूठ बोल रही हैं, ये मनगढ़ंत कहानियाँ सुना रही हैं, जैसी कहानियाँ ये धर्मगुरुओं के बारे में बताती हैं। भाई उसने धर्मगुरुओं को भी तो नहीं देखा था ना, तो वो कहते हैं कि ये जैसे धर्मगुरुओं के बारे में झूठी कहानियाँ सुनाती हैं उसी तरह से ये झूठ मूठ का बता रही हैं कि ये बचपन में पकड़म पकड़ाई और लुका छुपी खेला करती थी। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। तो एंड we treated it, और हम इसे मान लेते थे, लाइक जैसे the fables of the prophets, धर्मगुरुओं की कहानियाँ, और हम इसे धर्मगुरुओं की कहानियों के रूप में मान लेते थे, she used to tell us, जो वो हमें सुनाती थी। और आप इसे ऐसे कह सकते हैं कि हम धर्मगुरुओं के बारे में जो वो कहानियाँ सुनाती थी उन कहानियों की ही तरह इसे मान लेते थे। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? आगे चलते हैं। यहाँ पर भी है, थोड़ा सा नीचे देख सकते हैं कि हम उन्हें ऐसा ही मानते थे जैसा वे हमें धर्मगुरुओं के विषय में कथाएं सुनाती थी, यानी कहानियों पर भी जल्दी विश्वास हो जाता था। ठीक है, तो आगे कहते हैं कि she had always been short, वो हमेशा से छोटी थी, फैट मोटी थी, एंड स्लाइटली बेंट और थोड़ी सी झुकी हुई थी। बुढ़ापे में लोग थोड़ा सा झुक जाते हैं। तो she had always been short, वो हमेशा से छोटी, मोटी और थोड़ा सा झुकी हुई थी। Her face was a criss cross of wrinkles, उनके चेहरे पर, उनके चेहरे पर क्रिस क्रॉस झुर्रियाँ जो थी ना, ये व्रिंकल्स जो झुर्रियाँ थी ना, वो एक दूसरे को क्रिस क्रॉस करती थी, काटती थी, यानी इस प्रकार से कुछ ऐसे। बूढ़ों के चेहरों पर देखिए बहुत सारी झुर्रियाँ पड़ जाती हैं और वो ऐसी लकीरें बन जाती हैं जैसे वो एक दूसरे को काट रही हों। तो वही बात वो कह रहे हैं कि her face was a criss cross of wrinkles, उनके चेहरे पर झुर्रियाँ एक दूसरे को काटती थी, यानी कह सकते हैं कि his face was a criss cross of wrinkles, यानी उनके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ गई थी जो एक दूसरे को काटती थी। यहाँ पे छोटा करेंगे, ठीक है। अब देखिए रनिंग, और वो जाती थी फ्रॉम एवरीवेयर टू एवरीवेयर, और वो एक दूसरे को काटती हुई कहीं से कहीं जाती थी। एवरीवेयर टू एवरीवेयर यानी कहीं से कहीं जाती थी। कोई झुर्री यहाँ से निकली तो आँख में घुस गई, यानी आँखों तक जाती है। कोई झुर्री नाक तक आती है, कोई झुर्री कान तक जाती है, यानी बहुत सारी लाइनें पड़ जाती हैं। नो, नहीं, we were certain she had always been as we had known her. कहते हैं कि नहीं, we certain, हम मानते हैं, she had always been as, वो हमेशा से ऐसी ही थी, we had known हर, जब से हम उन्हें जानते हैं, यानी मुझे विश्वास है कि जब से मैं उन्हें जानता हूँ वो हमेशा से ऐसी ही थी, यानी वो हमेशा से इतनी ही बूढ़ी थी। पहले भी तो कहा था ना कि 20 साल से वो इतनी ही बूढ़ी थी। तो कहता है कि जब से मैं उन्हें जानता हूँ, इस बात पर मुझे पूरा विश्वास है, we were certain, इस बात पर मुझे विश्वास है, she had been always as, वो हमेशा से ऐसी ही थी, we had known हर, जब से हम उन्हें जानते हैं। तो जब से हम उन्हें जानते हैं वो हमेशा से ऐसी ही थी। ओल्ड, बूढ़ी, सो टेरिबली ओल्ड, बहुत ज़्यादा बूढ़ी, that she could not have grown older, इतनी ज़्यादा बूढ़ी that she could not have grown older कि वो इससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। यानी वो बूढ़ी थी और इतनी बूढ़ी थी कि और ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। And had stayed at the same age, और स्टेड रुक गई थी एट द सेम एज, एक ही उम्र पर, फॉर ट्वेंटी ईयर्स, बीस सालों से, और बीस सालों से एक ही उम्र पर, उसी उम्र पर रुक गई थी। ठीक है, और 20 सालों से उसी उम्र पर रुक गई थी। She could never have been pretty, वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी। यानी वो कहता है कि वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी, वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी। ये लोग झूठ बोल रहे हैं कि वो कभी सुंदर थी और जवान थी, वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी। But she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा से सुंदर थी। ये जो ब्यूटीफुल वर्ड है ये अंदर की सुंदरता के बारे में है। आप लोग भी याद कीजिए, आपके दादा दादी आपको आपके माता पिता से ज़्यादा प्रेम करते हैं। जब मम्मी डंडा लेके पीटने लगती है तो सबसे पहले दादा या दादी छुड़ाते हैं कि रहने दो, मत मारो, बच्चा है, बड़ा होके सुधर जाएगा। ये सारी चीज़ें याद है? ठीक है, तो ये होता है दादा दादी का प्यार। यानी वहाँ पे वो कहना चाहते हैं कि दादा जो दादी थी ना, वो उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी, इसलिए वो बहुत अच्छी थी। ठीक है, तो she could not, she could never have been pretty, वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी। ठीक है, या फिर वो कभी भी सुंदर नहीं हो सकेंगी, ऐसे भी कह सकते हैं। ठीक है, वो कभी भी सुंदर नहीं हो सकेंगी या फिर वो कभी भी सुंदर नहीं रही होंगी, यानी ये बात मानना मुश्किल है मेरे लिए। But she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा से सुंदर थी, यानी वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी। She hobbled about the house in the spotless with white with one hand resting on her weight waist to balance her stoop and the other telling the beads of her rosary. अगला सेंटेंस बहुत ध्यान से समझना है आपको। देखिए, she hobbled about the house in spotless white. मैं इसको छोटा करूंगा, मैं छोटा छोटा करके समझाऊंगा आपको। ठीक है, तो पहले मैं इतना समझना है। देखिए, बुक में बहुत ज़्यादा निशान पड़े हुए हैं क्योंकि मैं एक, एक बार इस बुक से पढ़ा चुका हूँ, मैं कोशिश करूँगा नई बुक के लिए। ठीक है, तो she hobbled about the house in spotless white, कहते हैं कि शी हॉबल्ड, वो लगड़ा कर चलती थी, अबाउट द हाउस, घर में, इन स्पॉटलेस वाइट, सफ़ेद कपड़े पहनकर, स्पॉटलेस मतलब बेदाग। तो she hobbled about the house, वो घर में लंगड़ा कर चलती थी, इन स्पॉटलेस वाइट, बेदाग सफ़ेद कपड़े पहनकर। तो बेदाग सफ़ेद कपड़े पहनकर वो घर में लंगड़ा कर चलती थी। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब आगे, with one hand resting on her waist, इसको भी छोटा करेंगे। ठीक है, यहाँ पे पहले से मैंने छोटा किया है, एक बार मैं इस बुक को पढ़ा चुका हूँ और चैप्टर पहले से ही अपलोड है, लेकिन वो 2020 के लिए था। ठीक है, ये 2022 के लिए है। विथ वन हैंड, और एक हाथ, रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट, उनका एक हाथ उनके वेस्ट पर होता था, उनके कूबड़ पर होता था। टू बैलेंस हर स्टूप, अपने कूबड़ को संतुलन बनाए रखने के लिए, यानी वो कह सकते हैं कि जो वेस्ट है यानी कमर है, यहाँ पे देखिए बूढ़े लोग जो होते हैं ना वो थोड़ा सा झुक जाते हैं तो उनका थोड़ा सा कूबड़ निकल जाता है, ठीक है। तो कहते हैं कि with one hand resting on her waist, वो अपने एक हाथ को अपनी कमर पर रखती थी, वेस्ट मतलब कमर, ठीक है। तो with one hand resting on her waist, वो अपने एक हाथ को अपनी कमर पर रखती थी। टू बैलेंस हर स्टूप, अपने कूबड़ का बैलेंस बनाए रखने के लिए, संतुलन बनाए रखने के लिए, अपने कूबड़ का संतुलन बनाए रखने के लिए वो अपने एक हाथ को अपनी कमर पर रखती थी। एंड और द अदर, दूसरे हाथ से टेलिंग द बीट्स, वो माला फेरा करती थी ऑफ हर रोजरी, यानी वो अपनी माला फेरा करती थी और दूसरे हाथ से वो माला फेरा करती थी, ठीक है। बूढ़े लोग माला ले लेते हैं और राम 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 जपने लगते हैं, ठीक है। तो देखिए मैंने, मैं आपका सारा चैप्टर कंप्लीट कर दूंगा, बट कई बार बच्चे कोशिश करते हैं कि सर ये चैप्टर नहीं मिल रहा, ये चैप्टर नहीं मिल रहा। देखिए अगर आपको कोई भी चैप्टर चाहिए ना तो आप बस क्या किया करिए कि आप चैप्टर का नाम गूगल पर, यूट्यूब पर सर्च किया करिए। जैसे यूट्यूब पर आप सर्च करते हैं, जैसे ये चैप्टर आप पढ़ रहे हैं कि the portrait of a lady, तो आप क्या करिए कि आप यूट्यूब पर लिखिए the portrait of a lady और उसके लास्ट में जोड़ दीजिए Desire point, तो मेरा लेक्चर आ जाएगा, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इस तरह से। या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट का सहारा ले सकते हैं सभी चैप्टर्स को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। Her silver locks were scattered untidily over her pale puckered face. कहते हैं कि हर सिल्वर लॉक्स, उनके सफ़ेद बाल, वर स्कैटर्ड बिखरे होते थे, अनटाइडली बेढंगे रूप से, ओवर हर पेल उनके पीले पकड़ फेस यानी उनके पीले और झुर्रियों वाले चेहरे पर। तो उनके हर सिल्वर लॉक्स, उनके चांदी जैसे सफ़ेद बाल, वर स्कैटर्ड बिखरे होते थे, अनटाइडली बेढंगे रूप से, ओवर हर पेल पकड़ फेस उनके पीले झुर्रियों वाले चेहरे पर। क्लियर है। एंड हर लिप्स और उनके होंठ कॉन्स्टेंटली हमेशा मूव्ड हिलते रहते थे, इन अनऑडिएबल प्रेयर एक मूक प्रार्थना में। मूक मतलब चुपचाप, इनऑडिएबल मतलब जिसमें ऑडियो ना हो, आवाज़ ना हो, ठीक है, सिर्फ होंठ हिले बस, आवाज़ ना आए। एंड हर लिप्स उनके होंठ, कॉन्स्टेंटली मूव्ड इन इनऑडिएबल प्रेयर और उनके होंठ हमेशा चुपचाप प्रार्थना में या मूक प्रार्थना में हिलते रहते थे, ठीक है, यानी वो हमेशा चुपचाप प्रार्थना करती रहती थी। यस हाँ, she was beautiful वो सुंदर थी, हाँ वो सुंदर थी, ठीक है। अब यहाँ से इतना जो पढ़ लिया ना इसको भूल जाओ, ये वाला समझो अच्छी तरह से। She was like the winter landscape in the mountains, यहाँ पे इसको छोटा करेंगे, सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ इतना ही समझना है, नहीं तो यहीं पे भूल जाओगे सब कुछ। देखिए she was like the winter, she was like वो थी, किस प्रकार थी, लाइक मतलब प्रकार, तो she was like the winter, वो सर्दियों में लैंडस्केप, लैंडस्केप मतलब भूदृश्य, भूदृश्य मतलब समतल भाग, जैसे पहाड़ हों और पहाड़ों पर जो ज़मीन होती है ना वो ऊबड़ खाबड़ होती है, एकाएक बहुत ऊंची चट्टान आ जाएगी उस पर चढ़ना होगा, फिर एकाएक नीचे उतरना होगा, फिर एकाएक पता चलेगा आप खाई में गिरते चले जा रहे हो, रस्सियों में बांधे रखो तो ठीक है, नहीं तो वहीं पे राम नाम सत्य हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति होती है जो पर्वतरोही होते हैं, पहाड़ों पर चढ़ने वाले होते हैं, उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। अगर उनको पर्वत में चढ़ते समय कोई समतल भूमि मिल जाए या फिर वो जब ऊपर से नीचे की ओर देखते हैं तो भी उनको बहुत संतोष प्राप्त होता है कि अरे हाँ, नीचे का दृश्य कितना ज़्यादा सुंदर है। वैसे भी अगर आप किसी अच्छे स्थान पर चले जाएं तो वहाँ पे आत्मा को एक अलग ही संतोष मिलता है कि हाँ, यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो वही चीज़ दादी माँ जब साथ होती हैं या फिर अपनी मम्मी पापा जब साथ होते हैं तो अंदर से मजबूत महसूस होता है। ऐसा लगता है कि हम दुनिया में कुछ भी कर सकते हैं, सारा जग जीत लेंगे, क्योंकि मम्मी पापा साथ हैं, दादा दादी साथ हैं। यानी संतोष की भावना आती है, कुछ भी चाहिए वो मिल जाएगा। कुछ भी किसी भी ओर इशारा किया कि हाँ मोबाइल चाहिए तो मोबाइल मिल जाएगा, बाइक चाहिए तो बाइक मिल जाएगी। यानी स्थिति की बात है। कभी भी माता पिता से जिद नहीं करनी चाहिए किसी भी चीज़ के लिए। अगर कुछ करना है, कुछ चाहिए तो अपने दम पर खरीदो। इतने काबिल बनो कि हर चीज़ खरीद कर अपने पिता को दे सको। हमें पढ़ाने के लिए, हमें काबिल बनाने के लिए माता पिता अपने बहुत सारे सपनों को पीछे छोड़ देते हैं बेटा। ठीक है, तो कभी भी माता पिता को परेशान नहीं करना चाहिए। हमेशा उनका सम्मान करो, जितनी तुम्हारी ताकत है उतना उन्हें खुश रखो। ठीक है, तो यही बात है यहाँ पे। चलिए हम अपने चैप्टर पर चलते हैं। मैं गलती से दूसरे रास्ते पर चला गया था, सॉरी। तो she was like the winter landscape. She वहाँ प्रकार थी, किस प्रकार की थी? विंटर सर्दियों में लैंडस्केप भूदृश्य के जैसी। इन द माउंटेन्स पहाड़ों पर, तो पहाड़ों पर सर्दियों में वो भूदृश्य की तरह थी। यानी जब आप पहाड़ों से नीचे के भूदृश्य को देखते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कोहरे जैसा माहौल होता है और वो दृश्य बड़ा सुंदर होता है। ठीक है, तो उसकी तुलना कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, सी मतलब वो यानी दादी माँ, like the winter landscape in the mountain, पहाड़ों पर सर्दियों में भूदृश्य के समान थी। यहाँ तक क्लियर हो गया कि दादी माँ पहाड़ों पर सर्दियों में भूदृश्य के समान थी। ठीक है, अब आगे क्या कहते हैं वो भी ध्यान से समझना। एन एक्सपेंस, एक्सपेंस मतलब उनका विस्तार था।
ऑफ प्योर स्वच्छ, वाइट सफ़ेद या श्वेत, सेटर्निटी यानी उनका स्वच्छ और श्वेत फैला हुआ क्षेत्र था। एक्सपेंस मतलब फैला हुआ क्षेत्र, तो उनका स्वच्छ और श्वेत फैला हुआ क्षेत्र था, यानी वो प्रेम से भरी हुई थी, ममता से भरी हुई थी, उनमें बहुत ज़्यादा प्रेम था। ऐसा लगता था कि ईश्वर का सारा प्रेम उनमें समाया है। ठीक है, तो expanse of pure white serenity यानी वहाँ स्वच्छ श्वेत क्षेत्र थी, यानी स्वच्छ श्वेत और फैला हुआ क्षेत्र थी। ब्रीदिंग पीस, और वहाँ पर ब्रीदिंग पीस शांति का माहौल था, एंड कंटेंट कंटेंटमेंट और संतोष का वातावरण था। यानी यहाँ पे ये कहना चाहते हैं ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट, और वहाँ पर शांति और संतोष का वातावरण था। देखिए पहले इसको समझ लीजिए कि एन एक्सपेंस यानी एक फैला हुआ क्षेत्र था, और प्योर स्वच्छ श्वेत यानी स्वच्छ श्वेत फैला हुआ क्षेत्र था, और वहाँ पर ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट यानी वहाँ पर या फिर जहाँ पर शांति और संतोष का वातावरण था। क्लियर हो गया? फिर से एक बार मैं पढ़ता हूँ ताकि डाउट्स क्लियर हो जाएं। कि she was like the winter landscape in the mountain, वो पहाड़ों पर सर्दियों में लैंडस्केप की तरह थी, भूदृश्य के समान थी। और an expanse of pure white serenity यानी वहाँ, यानी वो जो लैंडस्केप होता है ना, उसकी बात हो रही है कि वहाँ एक विशाल या फिर एक फैला हुआ स्वच्छ श्वेत क्षेत्र था, यानी वहाँ एक स्वच्छ श्वेत फैला हुआ क्षेत्र था जहाँ पर शांति और संतोष का वातावरण होता है। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलेंगे। My grand mother, मेरी दादी माँ, एंड I और मैं, वर गुड फ्रेंड्स, अच्छे दोस्त थे। मेरी दादी माँ और मैं अच्छे दोस्त थे। माय पेरेंट्स लेफ्ट मी, मेरे माता पिता मुझे छोड़ गए थे, विथ हर, उनके साथ। My parents left me with her, मेरे माता पिता मुझे उनके साथ छोड़ गए थे। When they went to live in the city, जब वो शहर में रहने गए। तो मेरे माता पिता जब शहर में रहने गए तो वो मुझे उनके साथ छोड़ गए थे, यानी मेरी दादी माँ के साथ छोड़ गए थे। And we were constantly together, और हम हमेशा साथ रहते थे, यानी मैं और मेरी दादी माँ हमेशा साथ रहते थे। She used to wake me up, वो मुझे उठाती थी, यानी सुबह उठाती थी, इन द मॉर्निंग, ये आगे लिखा भी तो है, वो मुझे सुबह उठाती थी। And get me ready for school, और स्कूल के लिए मुझे रेडी करती थी, तैयार करती थी। क्लियर है यहाँ तक?
She said her morning prayers. देखिए सैड मतलब होता है कहना, बट मॉर्निंग प्रेयर्स यानी सुबह की प्रार्थना। तो प्रार्थना जब इंसान करता है तो वो थोड़ा सा गा कर करता है, ठीक है। तो प्रार्थना को कहने का एक तरीका होता है, तो आप उसे गायन से जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह सकते हैं कि she said her morning prayers, वो अपनी सुबह की प्रार्थना गाती थी। In a monotonous sing song, एक नीरस तरीके से। वो अपनी सुबह की प्रार्थना एक नीरस तरीके से गाया करती थी। वाइल शी बाथ, जब वो नहलाती थी, एंड ड्रेस्ड मी, और मुझे कपड़े पहनाती थी। तो जब वो मुझे नहलाती थी और कपड़े पहनाती थी तो वो अपनी सुबह की प्रार्थना एक नीरस तरीके से गाया करती थी, ठीक है। यहाँ पे छोटा करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा फिर आपके लिए। तो जब वो मुझे नहलाती थी और कपड़े पहनाती थी तो वो अपनी सुबह की प्रार्थना एक नीरस तरीके से गाया करती थी। इन द होप, इस आशा में, दैट आई वुड लिसन, कि मैं सुनूँगा, and get to know it by heart, और इसे याद कर लूँगा। वो सोचती थी कि मैं इसे सुनूँगा तो मुझे ये याद हो जाएगी। अगर कोई भी चीज़ आप बार बार सुनते हैं तो वो आपको याद हो जाती है। जैसे कोई गाना हो, प्रचलन में हो जाए तो वो गाना अपने आप याद हो जाता है, आपके मुंह पर आ जाता है, आप गाने लगते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ इन द होप, इस आशा में, दैट आई वुड लिसन, कि मैं सुनूंगा, and get to know it by heart, और इसे याद कर लूँगा। आई लिसेंड, मैं सुनता था, because I loved her voice, क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी। But never bother to learn it, लेकिन मैंने इसे याद करने की कभी कोशिश नहीं की। I listen because I loved her voice, मैं इसे सुनता था क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी। But never bother to learn it, लेकिन मैंने इसे कभी याद करने की कोशिश नहीं की। Then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की स्लेट उठा उठाती थी। पिछले समय में यानी आपके माता पिता ने भी स्लेट पर पढ़ाई की होगी, ठीक है। उनसे पूछेंगे तो वो आपको अच्छी तरह से समझाएंगे, ठीक है। अभी पढ़ना है तो हम पढ़ लेते हैं, बट इसके बारे में अगर आपको डीपली जाना है तो अपने पिताजी से पूछिए, वो आपको अच्छी तरह से बताएंगे कि वो कैसे स्लेट पर पढ़ते थे, ठीक है। Then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की स्लेट उठा उठाती थी। आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की तख्ती लाती थी। स्लेट मतलब तख्ती, ठीक है। तब वो मेरी लकड़ी की तख्ती लाती थी। विच, जिसे शी हैड ऑलरेडी वाश्ड, जिसे उन्होंने पहले ही पोता होता था, यानी वाश मतलब धोना एंड प्लास्टर मतलब पोतना, ठीक है। तो आप इसको डायरेक्ट बोलेंगे कि पोता होता था विथ येलो चाक, मुल्तानी मिट्टी से, ठीक है।
येलो चाक मतलब मुल्तानी मिट्टी होती है, आप लोगों ने देखा होगा। चलिए छोड़िए, ज़्यादा लंबा नहीं खींचते, मैं नहीं चाहता कि आप इसमें कंफ्यूज हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की स्लेट लाती थी या लकड़ी की तख्ती लाती थी। Which she had already washed and plastered, जिसे उन्होंने पहले ही पोता होता था। वाश मतलब धोना, प्लास्टर मतलब पोतना। तो आप डायरेक्ट बोलेंगे पोतना, क्योंकि उसको पहले धोना पड़ता है फिर पोतना पड़ता है। तो अगर आप डायरेक्ट पोतना बोल देंगे तो डायरेक्ट आपका काम हो जाएगा, आपको धोना बोलना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो which she had already washed and plastered, जिसे उस, उन्होंने पहले ही पोता होता था, या फिर आप बढ़ाकर कहना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं कि जिसे उन्होंने पहले ही धोकर पोता होता था, विथ येलो चाक, मुल्तानी मिट्टी से। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। अ टीनी अर्थन, वो एक छोटा इंक पॉट दवात लेती थी, अर्थन मिट्टी का, एक छोटा मिट्टी का दवात लेती थी या एक छोटा मिट्टी का इंक पॉट लेती थी, एंड अ रेड पेन, और एक लाल पेन लेती थी। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। क्या कहते हैं कि आप <clears throat> a tiny earthen ink pot, वो एक छोटा मिट्टी का इंक पॉट लेती थी। इंक पॉट मतलब दवात, तो वो एक छोटा मिट्टी का दवात लेती थी एंड अ रेड पेन, और एक लाल पेन लेती थी। यहाँ तक क्लियर हो गया, इतना आ गया, ठीक है। अगर नहीं आया तो एक बार वीडियो को पॉज करके आप यहाँ से फिर से देख लीजिए, आपको आ जाएगा। Tie them all in a bundle, इन सबको, टाई मतलब बांधना, देम ऑल इन सबको, इन सब चीज़ों को बांधती थी, इन अ बंडल एक बंडल में, एक बंडल में इन सबको बांधती थी, and hand it to me, और इसे मुझे दे देती थी। यानी जैसे आपका बैग माता जी आपकी तैयार करती थी बचपन में, ठीक उसी प्रकार दादी माँ इनको तैयार करती थी। यानी लिखने पढ़ने की जितनी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें बांध कर इनको पकड़ा देती थी। आफ्टर ब्रेकफास्ट, नाश्ता करने के बाद, of a thick stale chapati, chapati का नाश्ता करने के बाद, यानी नाश्ते में एक चपाती खाने के बाद, विथ अ लिटिल बटर, जिस पर थोड़ा सा बटर एंड शुगर और शक्कर स्प्रेड लगा होता था, यानी रोटी पर, यानी चपाती बोल रहे हैं रोटी को, तो रोटी को ही चपाती बोलते हैं, बट थोड़ा सा मोटा होता है, ठीक है। तो after a breakfast of a thick stale chapati, एक चपाती का नाश्ता करने के बाद जिस पर थोड़ा सा बटर और शक्कर लगी होती थी, तो इसको ऐसे कहेंगे कि एक चपाती जिस पर थोड़ी सी बटर और शक्कर लगी होती थी, उसका नाश्ता करने के बाद वी वेंट टू स्कूल, हम स्कूल के लिए जाते थे। क्लियर है यहाँ तक कि एक चपाती जिस पर थोड़ी सी बटर और थोड़ी सी शक्कर फैली होती थी, स्प्रेड मतलब फैलना, यानी लगी होती थी, ठीक है, लगी होती थी, तो उसका नाश्ता करने के बाद हम स्कूल जाते थे। She carried several stale chapatis, several मतलब बहुत सारी स्टेल चपातीस, यानी वो अपने साथ बहुत सारी चपातीस कैरीड ले जाती थी, वो अपने साथ बहुत सारी चपातियाँ ले जाती थी विथ हर।
अपने साथ, यानी वो अपने साथ बहुत सारी चपातियाँ ले जाती थी। देखिए सी कैरिड, वो ले जाती थी, सेवरल स्टेल चपातीस, बहुत सारी चपाती, विथ हर अपने साथ, वो अपने साथ बहुत सारी चपाती ले जाती थी फॉर द विलेज डॉग्स, गांव के कुत्तों के लिए। कहते हैं कि माय ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ, ऑलवेज वेंट टू स्कूल, हमेशा स्कूल जाती थी, विथ मी, मेरे साथ। तो मेरी दादी माँ हमेशा मेरे साथ विद्यालय जाती थी। बिकॉज, क्योंकि द स्कूल, जो स्कूल था, वाज अटैच्ड, जुड़ा हुआ था, टू द टेम्पल, मंदिर से। क्योंकि स्कूल मंदिर से जुड़ा हुआ था, या फिर ऐसे कह सकते हैं क्योंकि स्कूल मंदिर में ही था। ठीक है, तो इसको ऐसे कह सकते हैं कि my grandmother always went to school with me, मेरी दादी माँ हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी। Because the school was attached to the temple, क्योंकि स्कूल मंदिर से जुड़ा हुआ था। द प्रीस्ट, जो पुजारी था, यानी मंदिर का जो पुजारी था, टॉट अस, वो हमें पढ़ाता था, दी अल्फ़ाबेट्स, वर्णमाला। जो पुजारी था वो हमें वर्णमाला पढ़ाता था। एंड द मॉर्निंग प्रेयर्स, और सुबह की प्रार्थना पढ़ाता था। मॉर्निंग मतलब सुबह, प्रेयर मतलब प्रार्थना। तो पुजारी हमें वर्णमाला और सुबह की प्रार्थना पढ़ाता था। वाइल, जब, द चिल्ड्रन, बच्चे, सैट इन रो, पंक्तियों में बैठे कर, बैठा करते थे, ऑन अदर साइड, दोनों तरफ, ऑफ द वरांदा, वरांदे के। जब बच्चे बरामदे के दोनों तरफ रो में, पंक्ति में बैठा करते थे, या फिर इसे ऐसे कह सकते हैं कि जब बच्चे बरामदे में दोनों ओर बैठा करते थे, सिंगिंग द अल्फ़ाबेट, और वो अल्फ़ाबेट को, वर्णमाला को गाते थे, और द प्रेयर या प्रार्थना को गाते थे, इन अ चोरस, चोरस मतलब एक साथ मिलकर, और वर्णमाला या प्रार्थना को एक साथ मिलकर गाते थे। तो इसे ऐसे पूरा पढ़ेंगे कि while the children sat in row on either side of the veranda, जब बच्चे बरामदे में दोनों ओर बैठा करते थे, सिंगिंग द अल्फ़ाबेट और the prayer in the chorus, और एक साथ मिलकर चोरस, एक साथ मिलकर वर्णमाला या फिर प्रार्थना को गाया करते थे। तो माय मदर, माय ग्रैंड मदर, तो मेरी दादी माँ, सैट इनसाइड, मंदिर के अंदर बैठती थी, रीडिंग और पढ़ती थी, द स्क्रिप्चर्स यानी धार्मिक पुस्तकें। तो मेरी दादी माँ मंदिर के अंदर बैठकर धार्मिक पुस्तकें पढ़ती थी। क्लियर है यहाँ तक?
क्योंकि कुछ भी रिवीजन कराने जैसा नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, इसलिए मैं एक सिंपल वे में चल रहा हूँ, ठीक है। When we had both finished, जब हम दोनों अपना काम पूरा कर लेते थे, बोथ मतलब दोनों, तो when we had both finished, जब हम दोनों अपना काम पूरा कर लेते थे, यानी दादी माँ अपना धार्मिक पुस्तक पढ़ लेती थी और हम लोग अपनी वर्णमाला या फिर सुबह की प्रार्थना गा लेते थे या दोहरा लेते थे। We would walk back together, तो हम एक साथ घर के लिए रवाना हो जाते थे, या फिर हम सभी यानी हम दोनों लोग, मैं और मेरी दादी माँ, घर की ओर चल पड़ते थे। दिस टाइम, इस समय यानी इस बार, द विलेज डॉग्स, गांव के कुत्ते, वुड मीट, मीट मतलब मिलना, अस मतलब हमें, हमें मिलते थे एट टेम्पल डोर, मंदिर के दरवाजे पर। इस बार गांव के कुत्ते हमें मंदिर के दरवाजे पर मिलते थे। दे फॉलोड अस, वो हमारा पीछा करते थे, टू आवर होम, हमारे घर तक, वो हमारे घर तक हमारा पीछा करते थे। इसको छोटा कर दिया, ठीक है, यहाँ पे इसका मतलब हो गया कि वो हमारे घर तक हमारा पीछा करते थे। पेन नहीं चल रही थी, चलिए इतना हो गया, आपको आ गया ना इतना, ठीक है, ध्यान से समझिएगा नहीं तो यहाँ पे कंफ्यूज होंगे। They followed us to our home, वो हमारे घर तक हमारा पीछा करते थे। ग्राउलिंग, गुर्राते थे, एंड फाइटिंग, और लड़ते थे, विथ ईच अदर, आपस में, आपस में गुर्राते और झगड़ते थे। यहाँ तक भी क्लियर हो गया। ईच अदर मतलब एक दूसरे से, तो आपस में गुर्राते और झगड़ते थे। फॉर द चपाती, उन चपातियों के लिए, वी थ्रू टू देम, जो हम थ्रू करते थे, फेंकते थे, टू देम, उनकी ओर। तो जो चपातियाँ हम उनकी ओर फेंकते थे, उन चपातियों के लिए वो आपस में लड़ते और गुर्राते हुए फॉलो करते थे, यानी हमारे घर तक हमारा पीछा करते थे। क्लियर हो गया? छोटा-छोटा करके पढ़ा दिया तो आराम से जुड़ गया ना, ठीक है। आगे चलते हैं कि when my parents were comfortably settled in the city, जब व्हेन माय पेरेंट्स, जब मेरे माता पिता वर कंफर्टेबली, कंफर्टेबली सेटल्ड, पूरी व्यवस्था से या पूरे आराम से सेटल हो गए, बस गए इन द सिटी, शहर में। तो जब मेरे माता पिता पूरे आराम से शहर में बस गए, दे सेंट फॉर अस, तो उन्होंने हमें बुला लिया, यानी मुझे और मेरी दादी माँ को उन्होंने बुला लिया। That was a turning point, यहाँ पर एक मोड़ आया इन आवर फ्रेंडशिप, हमारी मित्र-, मित्रता में, हमारी मित्रता में यहाँ एक मोड़ आया।
मोड़ मतलब टर्निंग पॉइंट, ठीक है। Although we shared the same room, although यद्यपि we shared हम रहते थे the same room एक ही कमरे में, यद्यपि हम एक ही कमरे में रहते थे, यानी मैं और मेरी दादी माँ शहर जब गए तो शहर में हम दोनों एक ही कमरे में रहते थे। My grand mother, तो फिर भी मेरी दादी माँ no longer came to school, मेरे साथ स्कूल नहीं आती थी, नो लॉन्गर अब, लेकिन फिर भी अब दादी माँ मेरे साथ स्कूल नहीं आती थी। I used to go to an English school, मैं एक इंग्लिश स्कूल में जाता था, मैं एक अंग्रेजी स्कूल में जाता था। इन अ मोटर बस, बस से, तो मैं बस से एक अंग्रेजी स्कूल में जाता था। देर वर नो डॉग्स, वहाँ पर कुत्ते नहीं थे। भाई शहर में बस गए तो कहते हैं कि वहाँ शहर में कुत्ते नहीं थे। इन द स्ट्रीट, गलियों में, वहाँ पे कुत्ते, आवारा कुत्तों को पकड़ लिया जाता है, ठीक है। तो वही कहते हैं कि गलियों में वहाँ पर कुत्ते नहीं थे। And she took to feeding, और उन्होंने फीड करना शुरू कर दिया, खिलाना शुरू कर दिया स्पैरोस, पंछियों को, और उन्होंने पक्षियों को खिलाना शुरू कर दिया। इन द कोर्टयार्ड, आँगन में, of our city house, of मतलब हाँ, ऑफ आवर मतलब हमारे, सिटी मतलब शहर के, हाउस मतलब घर में, तो हमारे शहर के घर के बरामदे में उन्होंने चिड़ियों को खिलाना शुरू कर दिया। क्लियर है यहाँ तक? There were no dogs in the street, गलियों में कुत्ते नहीं थे, और उन्होंने हमारे शहर के घर के बरामदे में, हमारे शहर के घर के आँगन में, कोर्टयार्ड मतलब आँगन होता है, ठीक है, तो हमारे शहर के घर के आँगन में पक्षियों को खिलाना, चिड़ियों को खिलाना शुरू कर दिया। क्लियर है? जैसा चाहे वैसा कह सकते हैं। एज द ईयर्स रोल्ड, जैसे जैसे साल बीतते गए, we saw less to each other, हम एक दूसरे से कम मिलने लगे। यानी as the years rolled by, जैसे जैसे साल बीतते गए, we saw less of each other, हम एक दूसरे से कम मिलने लगे या फिर हम एक दूसरे से कम मिलते थे। ठीक है, जैसे जैसे साल बीत गए वैसे वैसे हम एक दूसरे से कम मिलते थे, यानी दूरियाँ धीरे धीरे बढ़ती गई। फॉर सम टाइम, कुछ समय तक, she continued to wake me up, वो मुझे उठाती, एंड गेट मी रेडी, और तैयार करती, फॉर स्कूल, स्कूल के लिए। फॉर द सम टाइम यानी फॉर सम टाइम यानी कुछ समय तक, she continued to wake me up, वो मुझे जगाती, and get me ready to for school, और स्कूल के लिए मुझे तैयार करती थी। व्हेन आई केम बैक, और जब मैं स्कूल से वापस आता, शी वुड आस्क, वो पूछती, मी मुझसे, तो वो मुझसे पूछती, और जब मैं स्कूल से वापस आता तो वो मुझसे पूछती, व्हाट द टीचर, कि टीचर ने क्या हैड टॉट मी, मुझे पढ़ाया, यानी टीचर ने, अध्यापक ने मुझे क्या पढ़ाया।
I would tell her English words, मैं उन्हें अंग्रेजी शब्द बताया करता था। एंड लिटिल थिंग्स, और थोड़ी चीज़ें बताया करता था वेस्टर्न साइंस, पश्चिमी विज्ञान के बारे में, एंड लर्निंग और ज्ञान के बारे में। यानी इसको ऐसे पढ़ेंगे कि I would tell her English words, छोटा-छोटा करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि आपके डाउट्स ना हो, क्योंकि अभी भी आप बच्चे ही हैं, भले आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पहुंच गए हैं, ठीक है। I would tell her English words, मैं उन्हें अंग्रेजी शब्द बताया करता था। एंड लिटिल थिंग्स, और थोड़ी बातें बताया करता था of western science and learning. Western मतलब पश्चिमी, साइंस मतलब विज्ञान, एंड लर्निंग मतलब ज्ञान। तो पश्चिमी ज्ञान विज्ञान के बारे में और पश्चिमी ज्ञान विज्ञान के बारे में थोड़ी चीज़ें बताया करता था, जैसे कि द लॉ ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत या गुरुत्व का नियम भी कह सकते हैं, आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज का सिद्धांत, द वर्ल्ड बीइंग राउंड, और वो बताता कहता कि द वर्ल्ड बीइंग राउंड यानी पृथ्वी गोल है, यानी पृथ्वी के गोल होने की बातें भी बताता था, ईटीसी, और ऐसी ही बहुत सारी मैं उनको बातें बताता था। यानी कौन-कौन सी बातें बताते हैं? गुरुत्व का नियम, आर्किमिडीज का सिद्धांत, द वर्ल्ड बीइंग राउंड यानी पृथ्वी गोल है, ईटीसी, और ऐसी ही बहुत सी बातें वो उनको बताते थे। दिस मेड हर अनहैप्पी, इससे वो दुखी हो जाती। She could not help me, वो अब सहायता नहीं कर सकती थी। मी मतलब मेरी, वो अब मेरी सहायता नहीं कर सकती थी। विथ माय लेसन्स, मेरे अध्याय में, मेरे अध्याय में या फिर मेरे पाठों में वो अब मेरी सहायता नहीं कर सकती थी। She did not believe in the things, वो उन बातों पर विश्वास नहीं करती थी। दे टॉट, जो वो पढ़ाते थे, एट द इंग्लिश स्कूल, अंग्रेजी स्कूल में। छोटा कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। तो शी डिड नॉट बिलीव, वो विश्वास नहीं करते थी इन द थिंग्स, उन चीज़ों पर, तो वो उन चीज़ों पर विश्वास नहीं करती थी। दे टॉट, जो वो पढ़ाते थे, एट द इंग्लिश स्कूल, अंग्रेजी स्कूल में। एंड वाज डिस्ट्रेस्ड, और परेशान थी, दैट की there was no teaching about God, कि वहाँ पर ईश्वर के बारे में नो टीचिंग, कुछ भी पढ़ाया नहीं जाता, और वो दुखी थी, ठीक है। डिस्ट्रेस मतलब दुखी या परेशान, ठीक है। तो और वो दुखी थी कि there was no teaching about God, वहाँ पर ईश्वर के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता, एंड द स्क्रिप्चर्स, और धार्मिक ग्रंथों के बारे में। यानी वह दुखी थी क्योंकि वहाँ पर ईश्वर और धार्मिक ग्रंथों के बारे में नो टीचिंग, कुछ भी पढ़ाया नहीं जाता। यानी इसको पूरा इस तरह से कह सकते हैं कि वो दुखी थी कि ईश्वर और धार्मिक ग्रंथों के बारे में स्कूल में कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता। क्लियर है? वन डे, एक दिन, आई अनाउंस्ड, मैंने बताया, that we were being given music class. I one day, एक दिन, आई अनाउंस्ड, मैंने बताया, दैट कि वी वर बीइंग गिवन, हमें दी जा रही है म्यूजिक लेसन्स, संगीत की कक्षाएँ। यानी वन डे आई अनाउंस्ड, एक दिन मैंने बताया, दैट कि we were being given music lesson, यानी इसका मतलब है कि हमें संगीत सिखाया जा रहा है। एक दिन मैंने बताया कि हमें संगीत सिखाया जा रहा है। शी वाज वेरी डिस्टर्ब्ड, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। टू हर, उनके हिसाब से, म्यूज़िक, संगीत, हैड ल्यूड एसोसिएशंस, एक अशोभनीय चीज़ है। टू हर, उनके हिसाब से संगीत अशोभनीय है, ठीक है, यानी सम्मानित लोगों को संगीत नहीं सीखना चाहिए, वो ऐसा मानती थी। क्लियर है? टू हर, उनके हिसाब से, म्यूजिक हैड ल्यूड एसोसिएशंस, उनके हिसाब से संगीत अशोभनीय है। इट वाज द मोनोपोली, यह एकाधिकार है, ऑफ हार्लॉट्स, वैश्याओं का, एंड बेगर्स, और भिखारियों का। ये भिखारियों और वैश्याओं का एकाधिकार है, यानी कहने का मतलब है कि भिखारी गा बजा कर के भीख मांगता है, ठीक है, वैसे ही वैश्या। तो चलिए, कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो वो कह रही हैं उनके हिसाब से ये बात है कि इट वाज द मोनोपोली, ये एकाधिकार है, ऑफ हार्लॉट्स, वैश्याओं का, एंड बेगर्स, और भिखारियों का, and not meant for gentle folks, और जेंटल फोक्स, और सज्जन लोगों को नॉट मेंट, यह शोभा नहीं देता, और सज्जन लोगों को ये शोभा नहीं देता। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक कि इट वाज द मोनोपोली, यह एकाधिकार है, ऑफ हार्लॉट्स एंड बेगर्स, वैश्याओं और भिखारियों का, और सज्जन लोगों को यह शोभा नहीं देता। शी सेड नथिंग, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बट हर साइलेंस, लेकिन उनकी चुप्पी, मिंट डिसअप्रूवल, यानी उनकी चुप्पी का मिंट मतलब डिसअप्रूवल, नाराजगी से था। वह कुछ भी नहीं बोली, लेकिन उनकी चुप्पी का मतलब नाराजगी से था। ठीक है, यानी वो चुप थी तो इसका मतलब ये था कि वो नाराज है। She rarely talk to me, वो मुझसे बहुत कम बात करती थी। आफ्टर दैट, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद वो मुझसे बहुत कम बात करती थी, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि इसके बाद वो मुझसे कभी-कभी ही बात करती थी। When I went up to university, जब मैं विश्वविद्यालय में गया, I was given a room of my own, तो मुझे मेरा खुद का कमरा दिया गया, यानी मुझे एक अलग से कमरा मिल गया। अब मुझे दादी माँ के साथ रहने की ज़रूरत नहीं थी। द कॉमन लिंक, एक साझी कड़ी, ऑफ फ्रेंडशिप, मित्रता की, वाज स्नैप्ड, टूट गई। हमारी दोस्ती की साझी कड़ी टूट गई।
My grandmother accepted, मेरी दादी माँ ने स्वीकार कर लिया, हर सेक्लूशन, अपना अकेलापन, विथ रिजिग्नेशन, बिना, आप ऐसे कह सकते हैं कि मेरी दादी माँ ने अपना अकेलापन शांत भाव से स्वीकार कर लिया, यानी उन्होंने विरोध नहीं किया। क्लियर है। सी रेयरली लेफ्ट, रेयरली मतलब बहुत मुश्किल से, लेफ्ट मतलब छोड़ती थी, यानी वो बहुत मुश्किल से छोड़ती थी हर स्पिनिंग व्हील। स्पिनिंग व्हील मतलब यहाँ पे चरखे से है, बट आप आराम कुर्सी से भी इसका मतलब लगा सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर आराम कुर्सी बोलेंगे। क्लियर है। तो सी अर्ली, सी रेयरली लेफ्ट, अब यहाँ पे जो है कि रेयरली लेफ्ट यानी बहुत मुश्किल से, हर स्पिनिंग व्हील, अपने स्पिनिंग व्हील को, अपनी आराम कुर्सी को वो छोड़ती थी। अर्थात यहाँ पे लेखक कहना चाहता है कि वो अपनी आराम कुर्सी को कभी भी नहीं छोड़ती थी। क्लियर है। टू टॉक टू एनीवन, किसी से बात करने के लिए, तो किसी से भी बात करने के लिए वो अपनी आराम कुर्सी को, स्पिनिंग व्हील को कभी भी नहीं छोड़ती थी। क्लियर है। फ्रॉम सनराइज टू सनसेट, सूर्योदय से सूर्यास्त तक, she sat by her wheel spinning, वो अपनी आराम कुर्सी पर बैठी रहती थी, या फिर आप कह सकते हैं कि वो अपने चरखे पर बैठी रहती थी। ठीक है, कि सूर्योदय से सूर्यास्त तक वो अपने चरखे पर बैठी रहती थी एंड रिसाइटिंग प्रेयर्स, और भजन गाती रहती थी। ओनली इन द आफ्टरनून, केवल दोपहर के समय, she relaxed for a while, वो थोड़ी देर के लिए रिलैक्स करती थी, आराम करती थी। केवल दोपहर के समय वो थोड़ी देर के लिए आराम करती थी। टू फीड द स्पैरोस, पक्षियों को, चिड़ियों को खाना खिलाने के लिए। ठीक है, तो केवल दोपहर के समय वो पक्षियों को, चिड़िया, सॉरी स्पैरोस, चिड़ियों को खाना खिलाने के लिए थोड़ी देर के लिए आराम करती थी। While she sat in veranda, जब वो आंगन में बैठती थी, बरामदे में बैठती थी, ब्रेकिंग द ब्रेड, रोटी को तोड़ती थी, इनटू लिटिल बिट्स, छोटे छोटे टुकड़ों में। ठीक है, तो while she sat in the veranda, जब वो बरामदे में बैठकर रोटी को लिटिल बिट्स, छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेकिंग तोड़ती थी, हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स, तो सैकड़ों छोटी चिड़िया कलेक्टेड राउंड हर, उनके पास इकट्ठा हो जाती थी। राउंड हर मतलब उनके आसपास या उनके चारों ओर इकट्ठा हो जाती थी। Creating a veritable bedlam of chirrupings, एक अजीब तरह का शोर मचाते हुए, या फिर आप सीधा सीधा कह सकते हैं कि ची ची करते हुए। भाई चिड़िया तो ची ची ही करेगी ना। यहाँ पे नीचे देखिए कि सैकड़ों छोटी छोटी चिड़िया उनके चारों ओर इकट्ठा हो जाती थी तथा ची ची करके पागल बना देती थी। यानी वही बात है कि चिरम्पिंग मतलब ची ची करके वो बहुत ज़्यादा शोर मचाती थी। क्लियर है? तो दोनों तरह से मैंने समझा दिया। ठीक है, ये बोल्ड करके लिखा गया यानी मोटा करके लिखा गया, इसलिए मैंने इसको और अच्छे से समझा दिया आपको। क्लियर?
Some came and perched perched on her legs, कुछ आती और उनके लेग यानी पैरों पर बैठ जाती। अदर्स ऑन हर शोल्डर, तो कुछ उनके कंधों पर बैठ जाती। ठीक है, some came and perched on her legs, कुछ चिड़िया आकर उनके पैरों पर बैठ जाती और कुछ चिड़िया आकर उनके कंधों पर बैठ जाती। Some even sat on her head, some even और कुछ तो सैट ऑन हर हेड, और कुछ तो उनके सर पर भी बैठ जाती थी, यानी कुछ चिड़िया आकर उनकी टांगों पर बैठ जाती थी और कुछ चिड़िया आकर उनके कंधों पर बैठ जाती थी, लेकिन कुछ चिड़िया तो ऐसी थी जो उनके सर पर भी बैठ जाती थी। शी स्माइल्ड, वो मुस्कुरा देती, but never shooed them away, लेकिन उन्हें कभी भी भगाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour, देखिए छोटा कर लीजिए यहाँ पे। इट यूज टू बी, ये हुआ करता था, द हैप्पीस्ट हाफ आवर, सबसे खुश हाफ आवर, आधा घंटा। ये आधे घंटे, ये आधे घंटे used to be the happiest half hour, उनके लिए सबसे खुशी का समय होता था, ऑफ द डे, दिन का, फॉर हर, उनके लिए। ठीक है, तो फॉर हर उनके लिए ये आधे घंटे दिन के सबसे खुशी का समय होता था। यानी इसको ऐसे कह रहे हैं कि ये आधा घंटा उनके लिए पूरे दिन में सबसे ज़्यादा खुशी का समय होता था। क्लियर है? मैं रिवीजन नहीं करा रहा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इजी चैप्टर है। आगे कहते हैं कि when I decided to go abroad for further studies, तो फ्यूदर स्टडीज़ आगे की पढ़ाई के लिए, व्हेन आई डिसाइडेड मैंने निश्चय किया, टू गो अब्रोड विदेश जाने का। तो व्हेन जब, I decided to go abroad मैंने विदेश जाने का निश्चय किया, फॉर फ्यूदर स्टडीज़ आगे की पढ़ाई के लिए। तो जब मैंने आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाने का निश्चय किया, आई वाज श्योर, तो मैं श्योर था, मुझे ये विश्वास था, माय ग्रैंड मदर की मेरी दादी माँ वुड बी अपसेट, दुखी हो जाएंगी, बेचैन हो जाएंगी। तो जब आई वाज श्योर, मुझे ये विश्वास था कि मेरी दादी माँ बेचैन हो जाएंगी। I would be away for five years, मैं पाँच सालों के लिए दूर रहूँगा, यानी मैं पाँच सालों तक दूर रहूँगा। ठीक है, आई वुड बी अवे, मैं दूर रहूँगा, फॉर फाइव ईयर्स, पाँच सालों तक, यानी जो भी कोर्स करने ये जा रहे थे उसकी अवधि पाँच वर्ष थी। ठीक है, तो मैं पाँच सालों के लिए दूर रहूँगा। एंड एट हर एज, और उनकी उम्र में, यानी जो उनकी उम्र है, यानी वो बहुत ज़्यादा बूढ़ी हैं, तो कहते हैं कि जो उनकी उम्र है, वन कुड नेवर टेल, कोई भी नहीं बता सकता, यानी उनकी उम्र के बारे में कोई भी नहीं बता सकता, यानी वो कब मर जाएंगी ये कोई भी नहीं बता सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बूढ़ी हैं। और भी ज़्यादा आसान करके ऐसे पढ़ सकते हैं कि I would be away for five years, मैं पाँच सालों तक दूर रहूँगा।
एंड एट हर एज, और उनकी उम्र के बारे में वन कुड नेवर टेल, कोई कुछ भी नहीं बता सकता, अर्थात वो कब मर जाएंगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। बट my grandmother could, लेकिन मेरी दादी माँ बता सकती थी, यानी मेरी दादी माँ को विश्वास था कि वो अभी और ज़्यादा जिंदा रहेंगी। बट my grandmother could, लेकिन मेरी दादी माँ बता सकती थी। She was not even sentimental, वो तो भावुक भी नहीं हुई। सेंटिमेंटल मतलब भावुक। She was not even sentimental, वो भावुक भी नहीं हुई, यानी उनमें थोड़ा सा भी भावुकता नहीं आई, यानी वो थोड़ी सी भी उदास नहीं हुई। She came to leave me, वो मुझे छोड़ने आई या फिर वो मुझे अलविदा कहने आई। At the railway station, railway station पर, रेलवे स्टेशन पर वो मुझे अलविदा कहने आई। बट did not talk, लेकिन उन्होंने बात नहीं की, और शो, और ना ही दिखाया एनी इमोशन, कोई भावना। ना तो उन्होंने बात की और ना ही कोई भावना दिखाई। वो मुझे अलविदा कहने के लिए, मुझे छोड़ने के लिए रेलवे स्टेशन तक तो आई, लेकिन उन्होंने मुझसे बात नहीं की और ना ही कोई भावना दिखाई। हर लिप्स, उनके होंठ, मूव्ड इन प्रेयर्स, प्रार्थना करते हुए हिल रहे थे। हर माइंड, उनका मन, वाज लॉस्ट इन प्रेयर्स, प्रार्थना में खोया हुआ था। उनके होंठ प्रार्थना करते हुए हिल रहे थे और उनका मन प्रार्थना में खोया हुआ था। हर फिंगर्स, उनकी उंगलियां, वर बिजी, व्यस्त थी, telling the beast of her rosary, माला फेरने में। उनकी उंगलियां अपनी माला फेरने में व्यस्त थी। साइलेंटली, चुपचाप, शी किस्ड, उन्होंने चुंबन लिया, my forehead, मेरे माथे पर। उन्होंने चुपचाप मेरा माथा चूमा। एंड when I left, और जब मैं जाने लगा, I cherished the most imprint, I cherished, मैं ले गया, द मोस्ट इम्प्रिंट, इस गीली छाप को, यानी इस चुंबन को। तो मैं इस चुंबन को अपने साथ ले गया। यहाँ पे छोटा करिए नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो एंड when I left, और जब मैं जाने लगा, तो I cherished the moist imprint, मैं इस गीली छाप को अपने साथ ले गया। अब गीली छाप नहीं बोलूँगा मैं, यानी मोइस्ट इम्प्रिंट मतलब चुंबन, ठीक है। तो मैं इस चुंबन को अपने साथ ले गया। एज परहैप्स, क्योंकि शायद, द लास्ट साइन, ये अंतिम साइन है, ये अंतिम संकेत है, ऑफ फिजिकल कांटेक्ट, शारीरिक संपर्क का, बिटवीन अस, हमारे बीच। यानी मुझे लग रहा था कि जब मैं लौट के आऊँगा तो मेरी दादी माँ मर चुकी होंगी, इसलिए मैं इस चुंबन को अपने साथ ले गया, क्योंकि मुझे लगा कि हम दोनों के बीच शारीरिक संपर्क की ये आखिरी निशानी है। क्लियर है यहाँ तक?
When I left I cherish the moist imprint, तो जब मैं जाने लगा तो मैं इस गीली छाप को अपने साथ ले गया। एज परहैप्स, क्योंकि मुझे लग रहा था, the last sign of physical contact between us, the last sign ये अंतिम संकेत है, ये अंतिम निशानी है, साइन भी नहीं, मतलब निशानी, तो जैसा चाहे वैसे कह सकते हैं, ठीक है। द लास्ट साइन ये आखिरी निशानी है ऑफ फिजिकल कॉन्टैक्ट, शारीरिक संपर्क की, बिटवीन अस हमारे बीच, क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये चुंबन हमारे बीच शारीरिक संपर्क की आखिरी निशानी है। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यानी लेखक को लग रहा था कि ये दादी माँ तो टपक जाएंगी, बट ऐसा हुआ ही नहीं, ठीक है, दादी माँ जिंदा थी। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आफ्टर फाइव ईयर्स, पाँच सालों बाद, आई केम बैक, मैं वापस आया, होम अपने घर। पाँच सालों बाद जब मैं घर वापस आया, and was met by her, और उनसे मिला, एट द स्टेशन, स्टेशन पर। यानी पाँच वर्ष बाद जब मैं घर वापस आया और उनसे स्टेशन पर मिला, she did not look one day older, वो एक भी दिन बूढ़ी नहीं लग रही थी, यानी जैसा छोड़कर गया था एकदम वैसी ही थी, थोड़ी सी भी बूढ़ी नहीं हुई थी, यानी वो एक भी दिन, एक भी दिन ज़्यादा बूढ़ी नहीं लग रही थी, यानी वो थोड़ी सी भी ज़्यादा बूढ़ी नहीं हुई थी। She did not look a day older, वो थोड़ी सी भी बूढ़ी नहीं हुई थी, ऐसा कह सकते हैं, या फिर आपके अध्यापक डायरेक्ट कह सकते हैं कि वो वैसी की वैसी ही थी। She still had no time, उनके पास अभी भी समय नहीं था। स्टिल मतलब अभी भी, she still had no time, उनके पास अभी भी समय नहीं था फॉर वर्ड्स, बात करने के लिए या शब्दों के लिए। तो उनके पास शब्दों के लिए अर्थात बात करने के लिए अभी भी समय नहीं था। And while she clasped me in her, हाँ, इन हर आर्म्स, देखिए मुझे कैमरा में पढ़ना पड़ता है तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दिया करिए, ठीक है। एंड वाइल शी क्लैप्स्ड, जब उन्होंने भर लिया, मी मुझे, इन हर आर्म्स अपनी बाहों में, और जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों में भर लिया, I could hear, मैं सुन सकता था, हर रेसिटिंग हर प्रेयर्स, उनको प्रार्थना गाते हुए। तो जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों में भर लिया तो मैंने उन्हें प्रार्थना गाते हुए सुना, ठीक है। Even on the first day, even मतलब भी, ऑन द फर्स्ट डे पहले दिन भी, ऑफ my अराइवल मेरे आने के, मेरे वापस आने के पहले दिन भी, हर हैप्पीस्ट मोमेंट उनका सबसे खुशी भरा समय, वर विथ हर स्पैरोस अपनी चिड़ियों के साथ बीता। छोटा कर लेंगे, ठीक है।
पंगा नहीं लेना चैप्टर से, झगड़ा नहीं करना आपको, आपको बस समझना है, आपको बस एक बार पढ़ना है और दोबारा कभी ना पढ़ना पड़े ऐसा पढ़ना है, ठीक है। तो छोटा कर लो, जितना समझ में आ जाए उतना कर के अपना साइड में रखो और फिर आगे चलो। कोहरे से एक बात सीखने को मिलती है कि जितनी दूर तक रास्ता दिख रहा है उतना चलो, और फिर उसके आगे जब आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे तो आगे का रास्ता अपने आप दिखने लगेगा। ये बात मैंने एक किताब में पढ़ी थी, ठीक है, मेरे अपने शब्द नहीं है ये। तो कहते हैं कि even on the first day of my arrival, मेरे आने के पहले दिन भी, her happiest moment were with her sparrows, उनका सबसे अधिक खुशी का समय अपनी चिड़ियों के साथ बीता। हुम, जिन्हें सी फेड लॉन्गर, अब वो ज़्यादा देर तक फेड करने लगी थी, खिलाने लगी थी। फिर छो-, फिर से छोटा करेंगे। हुम सी फेड लॉन्गर, जिन्हें वो अब ज़्यादा देर तक खिलाने लगी थी। एंड विथ फेरी वोबलर रिब्यूक्स, और प्यार से फटकारने लगी थी, हंसी से फटकारने लगी थी, ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो अब जिन्हें वो ज़्यादा देर तक खिलाने लगी थी और हंसी से प्यार से फटकारने लगी थी। इन द इवनिंग, शाम के समय, a change came over her, उनमें एक अजीब परिवर्तन हुआ। शाम के समय a change came over her, उनमें एक परिवर्तन हो गया या फिर उनमें एक परिवर्तन हुआ। कई तरह से मैं बताता हूँ ताकि आपको हर तरह से समझ में आ जाए, ठीक है। इन द इवनिंग, शाम के समय, a change came over her, उनमें एक परिवर्तन हुआ। शी डिड नॉट प्रे, उन्होंने प्रार्थना नहीं की। शी कलेक्टेड द वुमेन, उन्होंने महिलाओं को इकट्ठा किया, ऑफ द नेबरहुड, पड़ोस की, उन्होंने पड़ोस की महिलाओं को इकट्ठा किया। Got and got an old drum, एक पुराना ढोल लिया, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना ढोल लिया, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। फॉर सेवरल आवर्स, कई घंटों तक, शी थम्ड, वो बजाती रही, द सैगिंग स्किन, उस ढीली ढाली, ऑफ द डाइलैपिडेटेड ड्रम, यानी उस ढीली ढाली ढोल को, काफ़ी लंबे समय तक या कई घंटों तक, सेवरल आवर्स मतलब कई घंटों तक, यानी काफ़ी लंबे समय तक, she thumped the sagging skin of the dilapidated drum, वो उस ढीली ढाली ढोल को बजाती रही, एंड संग, और गाती रही। द होम कमिंग, ये नहीं समझ में आया क्या आपको? सैगिंग स्किन मतलब ढीली ढाली, सैगिंग स्किन मतलब ढीली हो जाए ढोल, ठीक है। द डायलैपिडेटेड ड्रम यानी डायलैपिडेटेड ड्रम मतलब ढोल, ठीक है, तो ढीली ढाली ढोल, ठीक है, इसका मतलब केवल इतना सही है और कुछ नहीं, ठीक है, ज़्यादा कुछ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, जितना ज़रूरत है उतना पढ़ना है, ठीक। एंड संग, और गाती रही, the home coming of warriors, warriors वीरों के, योद्धाओं के होम कमिंग, घर वापस आने के गीत।
और वीरों के घर वापस आने के गीत गाती रही। For several hours she thrummed the sagging skin of the dilapidated drum. उन्होंने काफ़ी कई घंटों तक वो उस ढीली ढाली ढोल को बजाती रही और वीरों के घर वापस आने के गीत गाती रही। We had to persuade her, हमें उन्हें रोकना पड़ा, टू स्टॉप, यानी कहते हैं कि we had to persuade her to stop, हमें उन्हें रोकना पड़ा, टू अवॉइड, नज़रअंदाज करने के लिए, ओवर स्ट्रेनिंग, ज़्यादा जोर मारने से। यानी नहीं समझ में आया यहाँ पे ना, ये कहता है कि we had to persuade her, हमें उन्हें रोकना पड़ा, टू अवॉइड ओवर स्ट्रेनिंग, ज़्यादा जोर मारने से, यानी ज़्यादा जोर से वो ना गाएं, इसके लिए हमें उन्हें रोकना पड़ा, क्योंकि वो एक वृद्ध महिला थी और इसीलिए हमें उन्हें रोकना पड़ा कि वो ज़्यादा जोर से ना गाएं। क्लियर है यहाँ तक? तो we had to persuade her to stop to avoid over straining, तो we had to persuade her to stop, हमें उन्हें रोकना पड़ा, टू अवॉइड ओवर स्ट्रेनिंग, कि वो ज़्यादा जोर से या ज़्यादा जोर लगाकर गीत ना गाएं। ठीक है, आपकी बुक में दिया है कि हमें उन्हें अधिक जोर नहीं मारने के लिए राजी करना पड़ा, जैसा चाहे आप पढ़ सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। That was the first time, ये पहली बार था, since I had know her, जब से मैं उन्हें जानता हूँ। तो जब से मैं उन्हें जानता हूँ ये पहली बार था, that she did not pray, कि उन्होंने प्रार्थना नहीं की। यानी ये पहली बार था जब से मैं उन्हें जानता हूँ कि उन्होंने प्रार्थना नहीं की। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, she was taken इल, वो बीमार पड़ गई। अगली सुबह वो बीमार पड़ गई। It was a mild fever, ये एक हल्का बुखार था। And the doctors told us, और डॉक्टर ने हमें बताया, दैट इट वुड गो, कि ये ठीक हो जाएगा या फिर ये उतर जाएगा। It was a mild fever, ये एक हल्का बुखार था। And the doctor told us, और डॉक्टर ने हमें बताया, दैट इट वुड गो, कि ये ठीक हो जाएगा या फिर ये उतर जाएगा। But my grandmother thought differently, but my grandmother, लेकिन मेरी दादी माँ का थॉट, विचार, डिफरेंटली अलग था। लेकिन मेरी दादी माँ का विचार कुछ और था, या फिर मेरी दादी माँ का विचार अलग था। शी टोल्ड अस, उन्होंने हमें बताया, that her end was near, कि उनका अंत समय आ गया है। उन्होंने हमें बताया कि उनका अंत आ गया है। She said, उन्होंने कहा, दैट कि since only a few hours, की केवल कुछ घंटे, before the close of of the last chapter, before मतलब पहले, क्लोज मतलब बंद होने के, लास्ट चैप्टर मतलब अंतिम अध्याय, ऑफ हर लाइफ उनके जीवन के। अब मैंने एक एक बता दिया ना, अब देखिए इसको पढ़ना कैसे है। यहाँ पे इसको पहले छोटा करेंगे क्योंकि इससे पंगा नहीं लेना, इससे लड़ाई नहीं करनी, इसको समझना है, ठीक है। तो शी सैड, उन्होंने कहा, दैट की, उन्होंने कहा कि Since only a few hours before, कुछ घंटे, the close of the last chapter of her life, अपने अंतिम समय के। तो यहाँ पे कहता है कि since only a few hours before the close of the last chapter of her life, तो हर लाइफ उनके जीवन के अंतिम समय के कुछ घंटे पहले, ठीक है, यहाँ पे केवल इतनी ही बात है कि उनके जीवन के लास्ट चैप्टर मतलब अंतिम समय, ठीक है, तो उनके जीवन के अंतिम समय के कुछ घंटे पहले, कुछ घंटे पहले she had omitted to pray, वो प्रार्थना करना भूल गई थी। अभी भी नहीं समझ में आया, यहाँ पे कहते हैं कि she said, उन्होंने कहा दैट की ऑफ हर लाइफ, उनके जीवन के लास्ट चैप्टर अंतिम समय के only a few hours before, कुछ घंटे पहले, she had omitted to pray, वो प्रार्थना करना भूल गई थी। अगर नहीं आ रहा तो डायरेक्ट याद कर लीजिए इसको कि अपने अंतिम समय के, द लास्ट चैप्टर मतलब होता है कि वही अंतिम समय, अंतिम अध्याय मतलब अंतिम समय, तो अपने जीवन के अंतिम समय के कुछ घंटे पहले she had omitted to pray, वो प्रार्थना करना भूल गई थी। She was not going to waste any more time, इसलिए she was not going to waste, वो बर्बाद नहीं करेंगी एनी मोर टाइम, थोड़ा सा भी समय, टॉकिंग टू अस, हमसे बात करने में, इसलिए वो हमसे बात करने में थोड़ा सा भी समय बर्बाद नहीं करेंगी। यानी यहाँ पे वो सीधा सीधा कहना चाहती हैं कि उनके पास हमसे बात करने के लिए वक्त नहीं है। वी प्रोटेस्टेड, हमने विरोध किया, but she ignored our protest, लेकिन उन्होंने हमारे विरोध पर ध्यान नहीं दिया। शी ले पीसफुली, वो शांति से लेट गई, इन बेड, अपने बिस्तर में, वो बिस्तर में शांति से लेट गई, प्रेइंग, प्रार्थना करते हुए, एंड टेलिंग हर बीट्स, और माला फेरते हुए। वो बिस्तर पर शांति से प्रार्थना करते हुए और माला फेरते हुए ले लेट गई। क्लियर है कि वो शांति से बिस्तर पर प्रार्थना करते हुए और माला माला फेरते हुए लेटी रही। Even before we could suspect, even before we could suspect, इससे पहले कि हम संदेह कर पाते, सस्पेक्ट मतलब संदेह, इससे पहले कि हम संदेह कर पाते, हर लिप्स स्टॉप्ड मूविंग, उनके होंठ हिलने बंद हो गए। एंड रोजरी, और वो माला, fell from her lifeless fingers, उनकी लाइफलेस निर्जीव फिंगर्स उंगलियों से फेल गिर गई, और माला उनकी निर्जीव उंगलियों से गिर गई। A peaceful pallor spread on her face, a peaceful एक शांतिपूर्ण या फिर एक शांत पर मतलब पीलापन स्प्रेड फैल गया ऑन हर फेस उनके चेहरे पर, एक शांत पीलापन उनके चेहरे पर फैल गया। एंड we knew, और हम जान गए, दैट she was dead, कि वो मर चुकी है।
वाज है तो वह मर चुकी थी, ठीक है। We lifted her off the bed, हमने उन्हें बेड से हटाया या फिर बेड से नीचे उतारा। एंड एज इज कस्टमरी यानी रीति रिवाज अनुसार, कहने का मतलब है कि पूरे रीति रिवाज के अनुसार हमने उन्हें बिस्तर से नीचे उतारा, लेड और लिटा दिया हर उन्हें ऑन द ग्राउंड फर्श पर। यहाँ पे छोटा कर लीजिए, ठीक है, कि पूरे रीति रिवाज से हमने उन्हें बेड से नीचे उतारा और laid her on the ground और उन्हें फर्श पर लिटा दिया। एंड कवर्ड और उन्हें ढक दिया with a red saffron, red shroud एक लाल कफन से, और उन्हें एक लाल कफन से ढक दिया या फिर उन पर एक लाल कफन उड़ा दिया। After a few hours of mourning, कुछ घंटों तक शोक मनाने के बाद, वी लेफ्ट हर अलोन, हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया, टू मेक अरेंजमेंट्स, ताकि हम तैयारियां कर सकें, फॉर हर फ्यूनरल, उनकी अर्थी की, ठीक है, उनके अंतिम सफ़र की, उनके अंतिम यात्रा की। कई तरह से आपके अध्यापक भी पढ़ा सकते हैं और कई तरह से कहीं से भी आप देखेंगे तो कई तरह से आपको मिलेगा, इसलिए मैं आपको कई तरह से समझा रहा हूँ, ठीक है। तो after a few hours of mourning, कई कुछ घंटों तक शोक मनाने के बाद उनके अंतिम सफ़र की या फिर उनकी अर्थी की तैयारियां करने के लिए हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया। इन द इवनिंग, शाम के समय, we went to her room, हम उनके कमरे में गए, विथ अ क्रूड स्ट्रेचर, एक अर्थी के साथ। शाम के समय हम अर्थी के साथ उनके कमरे में गए, टू टेक हर, उन्हें ले जाने के लिए, टू बी क्रेमेटेड, जलाने के लिए, उन्हें जलाने के लिए या उनका दाह संस्कार करने के लिए हम एक अर्थी लेकर शाम के समय उनके कमरे में गए। द सन वाज सिटिंग, सूर्य छुप रहा था या फिर सूर्य अस्त हो रहा था, एंड हैड लिट, और वो जगमगा रहा था, हर रूम, उनके कमरे को, और वो उनके कमरे को जगमगा रहा था, एंड वरांदा, और बरामदे को जगमगा रहा था, विद अ ब्लेज, एक किरण से, ऑफ गोल्डन लाइट, सुनहरी किरण से, सुनहरे लाइट प्रकाश की किरण से, ठीक है। और वह बरामदे और उनके कमरे को सुनहरी या फिर गोल्डन मतलब सुनहरी, लाइट मतलब प्रकाश की किरण से चक जगमगा रहा था, चमका रहा था। और ज़्यादा आसान करना हो तो ऐसे कह सकते हैं, कि द सन वाज सिटिंग, सूर्य छिप रहा था, एंड हैड लिट, और वो प्रकाशमान कर रहा था, वो जगमगा रहा था, हर रूम उनके कमरे को, एंड वरांदा और बरामदे को, विथ अ ब्लेज एक किरण से, ऑफ गोल्डन लाइट सुनहरे प्रकाश की किरण से। ठीक है, तो सूर्य छुप रहा था और वो उनके कमरे और बरामदे को सुनहरे प्रकाश की किरण से जगमगा रहा था। वी स्टॉप्ड, हम रुक गए, हाफ वे आधे रास्ते में, हम बीच में ही रुक गए, इन द कोर्टयार्ड आंगन के, हम आंगन के बीच में ही रुक गए। ऑल ओवर द बरामदा, बरामदे में चारों ओर, एंड इन हर रूम और उनके कमरे में, right up to where she lay जहाँ पर वो लेटी हुई थी, डेड मृत, जहाँ पर वो मृत लेटी हुई थी, एंड स्टिफ रैप्ड और लपेटी हुई थी, इन द रेड श्राउड लाल कफन में। छोटा छोटा करके समझना होगा कि ऑल ओवर द बरामदा पूरे बरामदे में, ठीक है, यहाँ पर हो गया, छोटा कर दिया, ऑल ओवर द बरामदा पूरे बरामदे में, एंड इन हर रूम और उनके कमरे में, राइट अप ठीक उस स्थान पर, वेयर she ले डेड जहाँ पर वो लेटी हुई थी, मृत, जहाँ पर वो मृत लेटी हुई थी। ठीक है, and stiff wrapped in the red shroud लाल कफन में लिपटी हुई, लाल कफन में लिपटी हुई। तो अब फिर से देखिए, इस पूरे सेंटेंस का मतलब हो गया कि लाल कफन में लिपटी हुई। Right up to where she lay dead, इस पूरे सेंटेंस का मतलब हो गया जहां पर वो मृत होकर लेटी हुई थी। ऑल ओवर द बरामदा, पूरे बरामदे में। अब जोड़ देते हैं पूरा कि पूरे बरामदे में और उनके कमरे में जहां पर वो मृत लाल कफन में लिपटी हुई लेटी हुई थी, थाउजेंड ऑफ स्पैरोस हजारों चिड़िया सैट बैठी हुई थी, स्कैटर्ड फैली हुई या बिखरी हुई, ऑन द फ्लोर फर्श पर। हजारों चिड़िया फर्श पर बिखरी हुई बैठी हुई थी। देयर वाज नो चिरम्पिंग, वो ची ची नहीं कर रही थी। ठीक है, चिरम्पिंग मतलब ची ची करना, वो ची ची नहीं कर रही थी। वी फेल्ट सॉरी, हमें दया आ गई, फॉर द बर्ड्स पक्षियों पर, चिड़ियों पर हमें दया आ गई। एंड माय मदर और, और मेरी माँ, फेच्ड सम ब्रेड कुछ रोटी ले आई, फॉर देम उनके लिए, और मेरी माँ उनके लिए कुछ रोटी ले आई। शी ब्रोक इट उन्होंने इसे तोड़ा, यानी मेरी माँ ने उसे तोड़ा, इनटू लिटिल क्रम्स छोटे छोटे टुकड़ों में, यानी दादी माँ भी रोटी को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर चिड़ियों को खिलाती थी ना, तो वही कहते हैं कि शी ब्रोक इट उन्होंने इसे तोड़ा, यानी उन्होंने रोटी को तोड़ा, इनटू लिटिल क्रम्स छोटे छोटे टुकड़ों में। The way my grandmother used to, जैसे मेरी दादी माँ तोड़ा करती थी।
And threw it to them, और रोटी को थ्रू इट फेंक दिया, टू देम उनकी ओर, चिड़ियों की ओर, ठीक है, और रोटी को चिड़ियों की ओर फेंक दिया, ठीक है। अब इसे अध्यापक ऐसे भी डायरेक्ट पढ़ा सकते हैं कि रोटी को यानी इसे उसकी ओर यानी उनकी ओर फेंक दिया, बट मैंने आपको डायरेक्टली बता दिया कि देम किसके लिए यूज हुआ है, इट किसके लिए यूज हुआ है, ये वाला सी किसके लिए यूज हुआ है, ठीक है। तो she broke in it into little crumbs, उन्होंने इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा। The way my grandmother used to, जैसे कि मेरी दादी माँ तोड़ा करती थी। And threw it to them, और इसे उनकी ओर फेंक दिया, यानी रोटी को चिड़ियों की ओर फेंक दिया। द स्पैरोस, चिड़ियों ने टुक नो नोटिस, थोड़ा भी ध्यान नहीं दिया, ऑफ द ब्रेड, रोटी की तरफ। चिड़ियों ने रोटी की तरफ या चिड़ियों ने रोटी की ओर थोड़ा भी ध्यान नहीं दिया। When we carried my grandmother's corpse off, जब हम अपनी दादी माँ के कॉर्प्स ऑफ मृत शरीर को कैरीड लेकर चल पड़े। तो when we carried my grandmother's corpse off, जब हम अपनी दादी माँ के मृत शरीर को लेकर चल पड़े, दे फ्लू अवे क्वाइटली, तो दे फ्लू अवे वो उड़ गई, क्वाइटली शांति से, तो वो शांति से उड़ गई या फिर वो चुपचाप उड़ गई। नेक्स्ट मॉर्निंग यानी चिड़ियों ने भोजन नहीं किया, चिड़ियों ने रोटियां नहीं खाई। जानवरों में भी स्नेह आ जाता है। चलिए छोड़िए, मैं अब चैप्टर, अब अपने चैप्टर को ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता। नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह, द स्वीपर सफाई करने वालों ने स्वेप्ट द ब्रेड रोटी को बटोरा, क्रम्स इनटू द डस्टबिन और डस्टबिन में डाल दिया। यानी अगले दिन सफाई करने वाले ने, वालों ने ब्रेड क्रम्स रोटी के टुकड़ों को इनटू द डस्टबिन कूड़ेदान में डाल दिया। स्वीपर स्वेप्ट झाड़ू से इकट्ठा करके, ठीक है, हर एक चीज़ बता दी ना। नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह, स्वीपर स्वेप्ट झाड़ू से इकट्ठा करके, स्वीपर मतलब सफाई करने वाले, स्वेप्ट मतलब झाड़ू से इकट्ठा करना यानी झाड़ू से बटोरना, द ब्रेड क्रम्स रोटी के टुकड़े, इनटू द डस्टबिन मतलब डस्टबिन का मतलब तो सबको पता है कूड़ेदान। तो अगली सुबह सफाई करने वालों ने झाड़ू से रोटी के टुकड़ों को डस्टबिन में डाल दिया, यानी अगले दिन सफाई करने वालों ने रोटी के टुकड़े झाड़ू से इकट्ठा किए और कूड़ेदान में डाल दिए। तो यहीं पर चैप्टर समाप्त होता है। अगर पसंद आया है तो अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिएगा, और अगर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप इसी तरह से पूरे मज़े के साथ और पूरे आनंद के साथ पूरे चैप्टर की तैयारी कर सकें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो लेक्चर में मैं आपसे फिर से मिलूंगा एक नए वीडियो लेक्चर के साथ।